Hello everyone, good evening, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका GS एजुकेटर रोहित कुमार स्वागत करता हूं wifistudy which is a part of Unacademy. तो शाम के 5 बज चुके हैं और आप जुड़ चुके हो SSC CGL 2021 वाले लेक्चर में, जहां हम लोग देख रहे हैं लगातार आज पांचवें लेक्चर होंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे आज मुगल डायनेस्टी, और आज मुगल डायनेस्टी आपका एंड कर जाएगा। यानी लगातार 5 लेक्चर हम लोगों ने मुगल डायनेस्टी को करा, मुगल वंश को अच्छे तरीके से समझा। और पिछले लेक्चर में you know that आपको याद होगा कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में कहां तक पढ़ा था, बता सकते हो क्या? जरा कमेंट बॉक्स में बताना, पिछले लेक्चर में हमने कहां तक पढ़ा था, जल्दी, कितने लोगों को याद है? क्लास शुरू करने के पहले मैं आपको बता दूं कि वैसे बच्चे जो केवल रेलवे टारगेट किए हुए हैं, जिनका CBT 2 और ग्रुप डी पेपर बचा हुआ है, 10 जून से सुबह 9:05 पे, यानी आज 11 जून को दूसरा लेक्चर था, तो आप ज्वाइन कर सकते हो प्लस पे हमारे साथ, अगर आपका टारगेट CBT 2 और ग्रुप डी है। अदरवाइज अगर आप एसएससी का टारगेट करते हैं, एसएससी में ये फायदा है कि स्टेट लेवल एग्जाम हमारे कवर हो जाते हैं। तो जिसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं मैं 9 जून से दोपहर 12:30 बजे, तो you can join this particular batch and avail maximum profit. आप उठा सकते हो यूज कोड BABA10 लगाकर। अभी कई सारे बच्चे चाहते हैं सर मैं रेलवे एसएससी दोनों करता हूं, तो कॉम्बो है, आप उसका भी फायदा उठा सकते हो हमारे रेफरल कोड के साथ, है ना। शुभ संध्या बच्चे, कौन कौन हमारे साथ जुड़ चुके हैं? ऋषभ राज, जूही कुमारी, प्रवीण, दिव्या मिश्रा, पवन, मनीषा, दीपक, मोहिनी, डेडमैन, भाई क्या हाल है, कैसे हो? आपस में बात करते रहो। और केवल एसएससी के लिए एसएससी मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर, 2 साल के सब्सक्रिप्शन पे बच्चे 6 महीने एक्स्ट्रा और 1 साल के सब्सक्रिप्शन पे 4 महीने एक्स्ट्रा, तो बिल्कुल फायदा जरूर उठाइए ये लिमिटेड पीरियड ऑफर का, है ना। और परसों संडे कॉम्बैट पार्टिसिपेट जरूर करना, बोथ लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, तो ये कोड डालकर आप इसे ओपन जरूर कर लेना भाई, ठीक है बच्चे। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के लिए आप हमारा कोड यूज कर सकते हैं BABA10 Baba 10। और ये क्लास के शेड्यूल, इसके बाद क्लास होंगे कहाँ पे? अनअकैडमी पे 6:05 पे, अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे, जो मई Current affairs देख रहे हैं हम, आज पार्ट 2 होगा, मिस मत करना। आइए देखें, तो याद होगा हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि हम लोगों ने बाबर से लेकर शाहजहां तक देखा, बचा था औरंगजेब, इसके बाद जितने सारे मुगल बादशाह बनते हैं।
कुछ बच्चे यहां आते हैं ना, पता है, पढ़ने नहीं आते हैं, एक्स्ट्रा एक्टिविटी, एक्स्ट्रा कैरिकुलम दिखाने आते हैं यहाँ। भाई जीवन है, पढ़ लो, उम्र निकल जाएगा, हाथ मलते रह जाओगे बिल्कुल, घर वाले भी वैल्यू ना देंगे। तो कोशिश करिए पढ़ने का बच्चे, है ना, पढ़ने की कोशिश करिए, परेशान मत होइए। अभी आप देखोगे औरंगजेब की बात करें, यानी शाहजहां के बाद गद्दी पर बैठता है 1658 में से लेकर 1707 में औरंगजेब। औरंगजेब एकमात्र ऐसा शासक जिसने दो बार अपना शपथ ग्रहण करवाता है, शपथ ग्रहण करवाता है। क्योंकि आपने देखा हुमायूं के बारे में, तो एकमात्र ऐसा मुगल बादशाह जो दो बार गद्दी पर बैठता है, कब कब? तो 1530 में और दूसरी बार 1555 में। लेकिन औरंगजेब एकमात्र ऐसा मुगल बादशाह जो दो बार अपना शपथ ग्रहण करवाता है, एक 1658 में और एक 1659 में। 1659 में। तो चीजों को याद रखना, कैसे कैसे क्वेश्चन आपके बनते हैं और पूछे जाते हैं। 1707 में औरंगजेब की कहानी खत्म, इसके बाद से मुगल पतन, मुगल साम्राज्य का पतन होना शुरू हो जाता है, मुगल साम्राज्य का पतन होना शुरू हो जाता है। ठीक है, आगे देखिए, Aurangzeb became victorious after the virtual war of succession among the his brother Dara, Shuja and Murad. Aurangzeb अपने भाई दारा, शाह शुजा और मुराद के उत्तराधिकार के क्रूर युद्ध के बाद विजयी हो गया। यानी कहा जाता है कि औरंगजेब गद्दी पर बैठने के लिए अपने भाइयों की हत्या की, अपने भाइयों की हत्या की और फिर गद्दी पर बैठा। जैसा कि हम लोगों ने देखा कि शाहजहां अपने बड़ा पुत्र दारा शिकोह को गद्दी पर बिठाना चाहता था, लेकिन औरंगजेब गद्दी को लेकर कुछ ज्यादा उत्तेजित हो गया और अपने भाइयों को मार दिया, है ना, अपने भाइयों की हत्या कर दी। तो चार युद्ध लड़े गए मुख्य रूप से। कौन कौन सा युद्ध हुआ? उत्तराधिकार का युद्ध या वार ऑफ सक्सेशन कहते हैं इसे। पहला युद्ध अगर देखें हम तो बहादुरपुर का युद्ध हुआ फरवरी 1658 में। बहादुरपुर कहां बच्चे? बनारस में। किसके बीच? दारा और शाह शुजा के बीच में, दारा और शाह शुजा के बीच में। क्योंकि अफवाह फैल जाता है कि शाहजहां की मृत्यु हो गई 1658 में, और शाहजहां की मृत्यु होने के बाद चारों पुत्र जो उनके हैं वो लड़ना शुरू कर देते हैं आपस में गद्दी को लेकर, है ना, गद्दी को लेकर। तो पहला युद्ध बहादुरपुर का युद्ध 1658 में। दूसरा युद्ध वार ऑफ धर्मत, धर्मत का युद्ध। धर्मत कहां पे? उज्जैन में, अप्रैल 1658 में। कब हुआ ये? अप्रैल 1658 में।
अरे विकास जी क्यों ऐसा करते हो यार, मैं देख रहा हूं अभी कुछ देर देर से आप पढ़ने से ज्यादा ना दूसरे एक्टिविटी करने आते हैं बच्चे यार। या तो पढ़ लो या तो केवल कमेंट ही कर लो। तीसरा युद्ध होता है सामूगढ़ का युद्ध, वार ऑफ सामूगढ़। ये कहाँ? आगरा में, मई 1658 में, मुराद और दारा के बीच में। अंतिम युद्ध होता है वो धर्मत का युद्ध है। कौन सा? धर्मत का युद्ध। कौन सा युद्ध है? धर्मत का युद्ध, याद रखना अंतिम युद्ध है धर्मत का युद्ध। और अगर पढ़ने में मन नहीं लगता है तो आप बता दो सर कि मुझे नहीं पढ़ना, मैं बिल्कुल 1 वीक तक क्लास नहीं लूंगा। अगर आपको लगता है कि नहीं सर मुझे नहीं पढ़ना है, मैं एक सप्ताह तक क्लास नहीं लूंगा बिल्कुल। अगर आपको लगता है कि सर नहीं मुझे नहीं पढ़ना है, एक सप्ताह तक बिल्कुल मैं हॉलीडे कर देता हूं, बिल्कुल आराम से रिलैक्स करिए, इसके बाद एक सप्ताह के बाद क्लास लेंगे, ठीक है। आप कमेंट बॉक्स में बता दो सर कि एक सप्ताह क्लास मत लीजिए, बिल्कुल मैं अनअकैडमी पे पढ़ा दूंगा। और तो सामूगढ़ के बाद युद्ध होता है बच्चे खजुआ का युद्ध, प्रयागराज। कौन सा? खजुआ का युद्ध प्रयागराज में, इलाहाबाद के पास, दिसंबर 1658 में, अंगूर औरंगजेब और शाह शुजा के बीच में, औरंगजेब और शाह शुजा के बीच में। तो कौन कौन से बैटल लड़े गए, कौन कौन सा युद्ध लड़ा गया, वो सीक्वेंस जरूर देखना। तो एक बार फिर से मैं रिमाइंड कराऊं तो पहला युद्ध कौन हुआ? बहादुरपुर का युद्ध। पहला बहादुरपुर का युद्ध फरवरी 1658 में। दूसरा धर्मत का युद्ध अप्रैल 1658 में। तीसरा सामूगढ़ का युद्ध अब मई 1658 में। चौथा खजुआ का युद्ध प्रयागराज इलाहाबाद के पास 1658 दिसंबर में। और फाइनली देवराई का युद्ध अजमेर के पास मार्च 1659 में औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच, औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच। तो ऐसे ये फाइनली अंतिम युद्ध था देवराई का युद्ध, जिससे ये तय हो गया कि अब मुगल वंश पर शासक के रूप में कौन बैठेगा गद्दी पर? औरंगजेब बैठेगा। कौन बैठेगा? औरंगजेब बैठेगा गद्दी पर। क्योंकि you know that, पता है कि ये अपने पिता शाहजहां को कैद कर लेता है, शाहजहां को कैद करके रखता है आगरा के किले में। कहां पे? आगरा के किले में, याद रखना आगरा के किले में, है ना।
अब अगर मैं औरंगजेब की बात करूं तो he was called दरवेश और जिंदा पीर, उसे दरवेश या जिंदा पीर कहा जाता था। He assumed the title of Alamgir, उसने आलमगीर की उपाधि ली। आलमगीर प्रजा द्वारा दिया गया शाही नाम जिसका अर्थ है विश्व विजेता, जबकि आपने देखा जहांगीर को भी विश्व विजेता कहा गया, जहांगीर को भी विश्व विजेता कहा गया, जिसका अर्थ शाब्दिक अर्थ निकाला जाता है तो वो विश्व विजेता है। जबकि आलमगीर की उपाधि किसने दी? तो प्रजा ने दिया था, यह हमेशा याद रखना। आलमगीर की उपाधि किसने दी? प्रजा ने दी। ठीक है, तो ये भी अकबर की तरह 49 वर्ष तक शासन तो करता है, लेकिन अकबर जहां निरक्षर शासक है, ये पढ़ा लिखा शासक है और ये बिल्कुल अपने दिमाग का उपयोग करके ये शासन किया और चारों तरफ अपने दुश्मन पैदा कर दिए। मराठा से भी इसने दुश्मनी मोल ले ली, सिखों से भी दुश्मनी मोल ले ली, राजपूतों से भी दुश्मनी मोल ले ली, मतलब अपने कई दुश्मन पैदा कर दिए इसने। इस कारण से इसके बाद मुगल वंश बिल्कुल सिमटता चला जाता है, है ना। नौवें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर को 1675 ईस्वी में उसने फांसी पर लटकाया, जबकि पांचवें सिख गुरु अर्जन देव को जहांगीर फांसी पर लटकाता है, जहांगीर फांसी पर लटकाता है। ही प्रोहिबिटेड सती रिचुअल्स, इसने सती प्रथा पर रोक लगा दी, ये बहुत बड़ी बात है। जबकि सती प्रथा पर रोक लगाया, जजिया कर को फिर शुरू किया, जजिया कर को फिर से इसने प्रारंभ किया, प्रारंभ कर दिया। ठीक है, 1679 में जजिया कर को फिर से लागू किया गैर मुसलमानों पर कर, और उसने संगीत और कला पर प्रतिबंध लगा दिया। अब सोचो, म्यूजिक पर तो बैन लगाया ही लगाया, खुद बहुत अच्छा वीणा बजाता था, खुद बहुत अच्छा वीणा बजाता था, म्यूजिक पर बैन लगा दिया। कई हिंदू मंदिरों को नष्ट किया, जैसे Keshav Rai temple, Keshav Rai temple Mathura, Kashi Vishwanath temple Varanasi, Kashi Vishwanath temple Varanasi, इन सबको तोड़ा बिल्कुल जबरदस्त तरीके से। ठीक है, और संगीत और कला पर प्रतिबंध लगा दिया इसने। लेकिन सबसे बड़ी जो खूबी है इसकी, बीबी का मकबरा, जिसे हम लेडी का मकबरा बोलते हैं, टॉम्ब ऑफ the lady बोलते हैं, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित एक मकबरा है, जिसका निर्माण कार्य शुरू करता तो है औरंगजेब, लेकिन फाइनली पूरी तरीके से इसका बेटा आजम शाह ने अपनी मां की याद में बनाया। मरणोपरांत इसे रबिया उद दुरानी के नाम से जाना जाता है। आपको याद होगा 1707 ईस्वी में इसकी मृत्यु होती है। प्रसिद्ध ताजमहल शाहजहां की पत्नी की समाधि के समान है यह प्रसिद्ध ताजमहल, इसीलिए बीबी के मकबरा को हम ब्लैक ताजमहल कहते हैं, ब्लैक ताजमहल कहते हैं, या जेरोक्स कॉपी कहते हैं ताजमहल का, जेरोक्स कॉपी, या साउथ इंडिया का ताजमहल कहते हैं, साउथ इंडिया का ताजमहल कहते हैं। उसने दिल्ली में लाल किले में मोती मस्जिद और लाहौर में जामिया बादशाही मस्जिद बनाया। आपको याद होगा कि आगरा में जो लाल किला है उसमें मोती मस्जिद है, उसका निर्माण शाहजहां ने किया था, जबकि दिल्ली के लाल किला में मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब करता है। तो ये गलती मत करना बिल्कुल, ठीक है, गलती मत करना बिल्कुल, याद रखना, ठीक है। आगे मैं बात करूं, उनके शासन के दौरान विद्रोह, मथुरा में जाट किसान, पंजाब में सतनामी किसान और बुंदेलखंड में बुंदेल का विद्रोह हो गया, है ना, याद रखना, ठीक है बच्चे। उसने दरवेश और जिंदा पीर कहा जाता है, सती को हटाया, बीजापुर को 1686 में, गोलकुंडा को 1687 में और 1679 में जजिया पर विजय प्राप्त की, यानी जजिया को फिर से ले आया। 1707 में अहमदनगर में इसकी मृत्यु होती है और मकबरा कहाँ? दौलताबाद, महाराष्ट्र। आज याद होगा, आज मैंने पढ़ाया था सुबह Unacademy पे और एक क्वेश्चन था कि औरंगजेब की मृत्यु कहाँ होती है? अहमदनगर में। दफनाया कहाँ जाता है? दौलताबाद, महाराष्ट्र में, दौलताबाद महाराष्ट्र में, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। इसके बाद गद्दी पर बैठता बेटा सबसे अंतिम शासक की बात करें बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह द्वितीय, क्योंकि ये अंतिम शासक है इसलिए इसके बारे में जानना जरूरी है। 24 अक्टूबर 1775 को दिल्ली में इसका जन्म होता है। पिता इसका अकबर शाह द्वितीय, जो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दिया था। मदर इसकी लालबाई, और 7 नवंबर 1862 को रंगून ब्रिटिश बर्मा में इसे दफन किया गया था। तो इस हिसाब से तीन मुगल बादशाह जिनका मकबरा बाहर में है, भारत से बाहर, बाबर का काबुल, जहांगीर का लाहौर और फिर बहादुर शाह द्वितीय या जफर का रंगून बर्मा, ब्रिटिश बर्मा, आज म्यांमार के नाम से जानते हैं, आज म्यांमार के नाम से जानते हैं। बहादुर शाह जफर, जिसे बहादुर शाह द्वितीय कहते हैं, जफर क्यों? क्योंकि ये बहुत बड़ा कवि था और कविता लिखा करता था जफर के नाम से, इसीलिए इसके नाम के आगे जफर लिख गया। भारत का आखिरी मुगल सम्राट जिन्होंने 20 वर्ष की अवधि के लिए 1837 से 57 तक शासन किया था, ठीक ना।
बहादुर शाह जफर ने 1857 के भारतीय विद्रोह के दौरान भारत की स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश शासन से लड़ने के दौरान एक प्रमुख भूमिका निभाई। इसलिए कहते हैं थ्योरी पढ़ने, इसीलिए कहते हैं थ्योरी पढ़ने के लिए। अभी आपने देखा सुबह क्वेश्चन था कि औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई, आपने क्या लगाया? दौलताबाद, लेकिन क्या निकला? अहमदनगर। इसलिए कहते हैं my dear theory पढ़ने के लिए, लेकिन आप ना पढ़ना चाहते हो ना आते हो पढ़ने के लिए। बताओ क्या कहा जाए। उन्होंने बड़ी संख्या में गजल लिखी और उनका दरबार मिर्जा गालिब समकालीन थे। दाग, मोमिन, जौक सहित महान प्रतिष्ठा के कई उर्दू लेखकों का घर था। तो मिर्जा गालिब किसके समकालीन थे? कई बार पूछा गया, बहादुर शाह सेकंड के, बहादुर शाह सेकंड के समकालीन। आइए कुछ सवाल देखें। Aurangzeb was an expert musician of which instrument? Aurangzeb किस वाद्य यंत्र का विशेषज्ञ संगीतकार था? बांसुरी, तबला, वीणा, सितार। सवाल नंबर 1, जल्दी। तो औरंगजेब किस वाद्य यंत्र का विशेषज्ञ संगीतकार था? तो औरंगजेब की बात करें वीणा का, जबकि अकबर क्या बजाता था? नगाड़ा। अकबर क्या बजाता था? नगाड़ा बजाता था, है ना। आइए देखें सवाल number 2, Who was the Sikh Guru to be slaughtered by Aurangzeb? Aurangzeb द्वारा कत्ल किए जाने वाले सिख गुरु कौन थे? रामदास, अर्जुन देव, तेग बहादुर, गोविंद सिंह। सवाल नंबर 2। तो औरंगजेब द्वारा कत्ल किए जाने वाले सिख गुरु की बात करें तो गुरु तेग बहादुर, जबकि अर्जन देव पांचवें थे, ये पांचवें सिख गुरु जिनकी हत्या जहांगीर करता है, और तेग बहादुर ये नौवें गुरु थे। कौन थे? नौवें गुरु। गुरु गोविंद सिंह 10वें थे, है ना, याद रखना बिल्कुल। तो 11 नवंबर 1675 को नौवें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर को मुगल सम्राट औरंगजेब के आदेश से दिल्ली में फांसी दी गई थी। क्यों फांसी दिया जाता है? क्योंकि इन्हें इस्लाम धर्म को स्वीकार करने के लिए जोर दिया जाता है और ये इनकार कर देते हैं, इसलिए इन्हें फांसी पे लटका दिया जाता है, है ना, याद रखना। जजिया किसके शासनकाल के दौरान दोबारा लगाया गया था? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। सवाल number 3, Jazia was reimposed during the reign of. जजिया किसके शासनकाल के दौरान दोबारा लगाया गया था, जरा बताना।
तो जजिया किसके शासनकाल के दौरान दोबारा लगाया गया था? अभी मैं पढ़ा चुका हूं, औरंगजेब के साथ, क्योंकि अकबर तो समाप्त कर देता है लेकिन फिर से औरंगजेब इंपोज करता है, जबकि पहली बार मुहम्मद बिन कासिम भारत में इसकी एंट्री करता है, जबकि फिरोज शाह तुगलक पहली बार ब्राह्मण पर लगाता है, ब्राह्मण पर लगाता है। तो चेंजेस आप जरूर याद रखें, ये चेंजेस याद रखेंगे तभी आपका काम आएगा, अदरवाइज बहुत मुश्किल होगी हिस्ट्री को समझना और याद रखना, है ना। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान जजिया कर दिया गया था। औरंगजेब ने जजिया को गैर मुसलमानों पर घृणा फैलाने वाला करार दिया, जिसे बुद्धिमान और दयालु अकबर सेकेंड ने अपने शासन में समाप्त कर दिया। याद रखना, अकबर सेकेंड ने फाइनली इसे समाप्त किया है, है ना। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? Who was the last Mughal emperor? Shah Alam second, Akbar second, Bahadur Shah second, Ahmad Shah. सवाल नंबर 4, जल्दी। तो अंतिम मुगल सम्राट की बात करें तो कौन? बहादुर शाह द्वितीय है, बहादुर शाह सेकेंड, है ना। अहमद शाह अब्दाली ये तो गलत हो जाएगा बिल्कुल। अकबर सेकेंड, भैया ये अकबर ने क्या किया? राजा की उपाधि दी थी किसको? राजा राम मोहन राय को। तो बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह सेकेंड अंतिम मुगल सम्राट था। और पता है 28 सितंबर 1837 को अपनी मृत्यु के बाद अपने पिता अकबर द्वितीय के उत्तराधिकारी बना था। मतलब उनकी मृत्यु के बाद, किनके मृत्यु? अकबर द्वितीय की मृत्यु के बाद उसका उत्तराधिकारी बना गद्दी पर बैठा। Who among the following was regarded as Zinda Pir? निम्नलिखित में से किसे जिंदा पीर माना जाता था? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, बाबर। सवाल नंबर 5। जिंदा पीर किसे कहा जाता था? अभी मैंने बताया आपको, औरंगजेब। औरंगजेब को जिंदा पीर, दरवेश कहा जाता था, जिंदा पीर या दरवेश कहा जाता था, है ना। 2 बजे वाली बाकी क्लास बच्चे, 2 बजे वाली जो बाकी क्लास है वो कल 1:30 PM पे करा देंगे, है ना, परेशान ना होना बिल्कुल। तो 1659 ईस्वी में औरंगजेब ने सिंहासन पर कब्जा किया, अपने पिता बादशाह शाहजहां को आगरा के किले में कैदी बना दिया। 1707 में उसकी शाही उपाधि आलमगीर दुनिया का विजेता द्वारा अपनी मृत्यु तक शासन किया है। तो ये जरूर याद रखें, ठीक है। मुगल बादशाह औरंगजेब के सरल जीवन और उच्च सोच के कारण उसे दरवेश और जिंदा पीर के रूप में जाना जाता था। आगे देखिए नेक्स्ट, दिल्ली में लाल किला मोती मस्जिद का निर्माण किसने किया? शेरशाह, शाहजहां, औरंगजेब, बहादुर शाह जफर। सवाल नंबर 6।
दिल्ली में लाल किला मोती मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? बच्चे दो मोती मस्जिद हैं, एक दिल्ली में है और एक आगरा में है। समझना, आगरा का जो फोर्ट है, आगरा का जो रेड फोर्ट है, आगरा का रेड फोर्ट का निर्माण अकबर करता है और दिल्ली का रेड फोर्ट का निर्माण शाहजहां करता है। और आगरा में जो मोती मस्जिद है, पर्ल मॉस्क्यू है, इसका निर्माण शाहजहां करता है, लेकिन दिल्ली में जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण औरंगजेब करता है। कौन करता है? औरंगजेब करता है। तो चीजों को समझना कि दिल्ली का पूछ रहा है या वो आगरा का पूछ रहा है, ठीक है। औरंगजेब द्वारा अपनाई गई उपाधियों में से कौन सी उपाधि नहीं है? आलमगीर, पादशाह, सुल्तान सुलेमान, बादशाह गाजी। सवाल नंबर 7। तो औरंगजेब द्वारा अपनाई गई उपाधियों में से कौन सी उपाधि नहीं है? सुल्तान सुलेमान। जबकि आलमगीर, पादशाह, बादशाह गाजी, ये सब के सब टाइटल किसके हैं? औरंगजेब के हैं। याद रखना, ये सब टाइटल किसके हैं? औरंगजेब के हैं, ठीक है। उत्तराधिकार के युद्ध में औरंगजेब का समर्थन किसने किया था? जहां आरा, जेबुनिसा, जिंटू निसा या रोशन आरा। सवाल नंबर 8। जब उत्तराधिकार का युद्ध हुआ, उस उत्तराधिकार के युद्ध में औरंगजेब का समर्थन करती है इसकी सिस्टर रोशन आरा ने, जबकि जहां आरा ने क्या किया, ये शाहजहां के साथ रहना पसंद की। जब शाहजहां कैद था आगरा के किले में, वहां रहना पसंद करती है ये, और रोशन आरा ये औरंगजेब का समर्थन करती है। रोशन आरा चालाक थी, जानती है भैया कि जिधर रोशन औरंगजेब का झंडा बुलंद है, औरंगजेब का समर्थन करो, राज करोगे, है ना। तो रोशन आरा ने औरंगजेब का समर्थन किया था, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान उनकी सेना ने में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं थे? राजपूत, मराठा, पठान या ये सभी। सवाल नंबर 9। तो औरंगजेब के शासनकाल के दौरान उनकी सेना में कौन शामिल नहीं थे बच्चे? मराठा, क्योंकि मराठा से इनका युद्ध था ना, मराठा से इनका युद्ध था। आपको आपने देखा होगा मूवी आई थी तानाजी, तो मराठा से युद्ध चल रहा था, इसलिए मराठा इनके सेना में शामिल नहीं थे, है ना। उनके शासनकाल के दौरान मुगल साम्राज्य हिमालय से कर्नाटक और गुजरात से बंगाल तक फैला था। उसे कई बार सामना करना पड़ा, जाट, मराठा, सिख, लेकिन औरंगजेब की सेना में मराठों को शामिल नहीं किया गया था, याद रखना। बीबी का मकबरा औरंगाबाद में किसके द्वारा बनाया गया था, जो ताजमहल की प्रतिकृति है? जहांगीर, बहादुर शाह जफर, औरंगजेब या उपरोक्त में से कोई नहीं। सवाल नंबर 10, जल्दी।
तो my dear, बीबी का मकबरा औरंगाबाद में किसके द्वारा बनाया गया था? किसके द्वारा बनाया गया? अभी मैंने बताया। अरे इसका पुत्र बनाता है ना, इसका बेटा बनाता है, औरंगजेब थोड़े बनाता है। औरंगजेब लगा दोगे अब आप लोग, औरंगजेब लगा दोगे। देखा अभी मैंने कहा ही औरंगजेब लगा दोगे, अभी मैंने बताया आपको औरंगजेब ना होगा। बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में भारत में स्थित एक मकबरा है, जिसका निर्माण मुगल बादशाह औरंगजेब के बेटे आजम शाह ने अपनी मां की याद में किया। मरणोपरांत इसे रबिया उद दुरानी के नाम से जाना जाता था। देख लो, अभी तो पढ़ाया, कहां ध्यान है? व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में गया। इसीलिए कहते हैं बेटा जल्दी मैसेज उसेज ना किया करो बिल्कुल। स्टार्ट तो इसने किया तो स्टार्ट पूछा थोड़े, स्टार्ट पूछा क्या सवाल में? जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट के शासनकाल में उत्पन्न हुआ था? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, बहादुर शाह। सवाल नंबर 11, जल्दी। जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था? औरंगजेब के काल में। औरंगजेब के काल में याद रखना, ठीक है। जागीरदारी संकट की बात करें तो औरंगजेब के शासनकाल में देखने को मिला था। उन्हें विद्रोह कर दिया जागीरदारों ने, क्या किया औरंगजेब के समय में? विद्रोह कर दिया। संकट मतलब यही हुआ, विद्रोह कर दिया, है ना, याद रखना। भारत में चारबाग शैली का प्रथम मकबरा क्या है? भारत में चारबाग शैली का प्रथम मकबरा हुमायूं का मकबरा, जहांगीर का मकबरा, अकबर का मकबरा, औरंगजेब का मकबरा। सवाल नंबर 12, जल्दी। भारत में चारबाग शैली का प्रथम मकबरा हुमायूं का मकबरा है। किसका? हुमायूं का मकबरा। प्रथम मकबरा किसका? हुमायूं का मकबरा। कहां? दिल्ली में। कहां पे? दिल्ली में, है ना, याद रखना। जबकि शुरुआत किसने की थी? बाबर ने। शुरुआत किसने की? बाबर ने की, बिल्कुल याद रखना। तो हुमायूं का मकबरा दिल्ली में, जहांगीर का मकबरा लाहौर में, अकबर का मकबरा सिकंदरा में, जिसके कब्र से अकबर की हड्डी को निकालकर राजा राम ने आग लगा दी। और औरंगजेब का मकबरा कहां? महाराष्ट्र, दौलताबाद।
दौलताबाद, है ना। तो हुमायूं मकबरा का मुख्य इमारत लगभग 8 वर्षों में बनकर तैयार हुआ और भारतीय उपमहाद्वीप में चारबाग शैली का प्रथम उदाहरण बनी। चारबाग शैली का यहां सर्वप्रथम लाल बलुआ पत्थर बनाए गए, यूज किए गए। 1993 में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को द्वारा शामिल किया गया। इस मकबरे में वही चारबाग शैली जिसे भविष्य में ताजमहल को जन्म दिया। इस मकबरे को किसने बनाया? हमीदा बानो बेगम, जो हुमायूं को विधवा थी, है ना। और वास्तुकार कौन थे? सैयद मुबारक इब्न मिराक घियाउद्दीन और उसके पिता मिराक घियाउद्दीन, याद रखना, ठीक है, जो अफगानिस्तान से आया था, ठीक है। पूरी तरह से संगमरमर और पीतले ड्यूरा का उपयोग करके निर्मित पहली इमारत कौन सी थी? हुमायूं का मकबरा, एतमादुद्दौला का मकबरा, जहांगीर का मकबरा, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 13। मुझे पता है मन ना लग रहा है बिल्कुल अभी पढ़ने में, अभी पता है मुझे मन ना लग रहा पढ़ने में, लेकिन यही जब ना पढ़ाया जाए चैप्टर वाइज तब आप कहोगे सर चैप्टर वाइज शुरू करिए ना, और अभी चैप्टर वाइज पढ़ाएंगे तो मन ना लगेगा। यही तो है विडंबना। तब पूरी तरह से संगमरमर और पीतरे ड्यूरा का उपयोग करके निर्मित पहली इमारत भारत में इत्मादुद्दौला का मकबरा है, जहांगीर के ससुर का, जो आगरा में है। पहला पूरी तरह से व्हाइट मार्बल से बनाया गया। किसने बनाया? नूर जहां ने, इसकी पुत्री नूर जहां ने, नूर जहां ने बनाई, है ना, याद रखना। किस शासक के काल को संगमरमर युग कहा जाता था? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 14, जल्दी। तो किस शासक के काल को संगमरमर युग कहा जाता था बच्चे? शाहजहां के काल को, क्योंकि शाहजहां ने कई बिल्डिंगें बनाई संगमरमर से, जिनमें से प्रमुख अपनी बेगम के याद में ताजमहल, है ना। जहांगीर ने किस चित्रकार को फारस के शाह एवं उसके अमीरों का छवि चित्र बनाने के लिए फारस भेजा था? मैं पढ़ा चुका हूं इसे। बिशन दास, उस्ताद मंसूर, अब्दुल हसन, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 15। तो किसे भेजा गया था? बिशन दास। उस्ताद मंसूर <clears throat> ये चिड़ियों का बहुत बड़ा चित्रकार था, चिड़ियों का, पक्षियों का बहुत बड़ा चित्रकार कौन था? तो उस्ताद मंसूर। और किसे भेजा गया था? बिशन दास को, याद रखना, किसे? बिशन दास को। औरंगजेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ नुस्खा ये दिलखुशा के रचनाकार कौन थे? भीमसेन सक्सेना कायस्थ, सुजन राय खत्री, चंद्रभान, ईश्वरदास नागर। सवाल नंबर 16, सवाल नंबर 16। तो औरंगजेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ नुस्खा ये दिलखुशा के रचनाकार कौन थे? भीमसेन सक्सेना कायस्थ। देख लो, नए नए सवाल देखने को मिलेंगे आपको, है ना। अकबर नामा किसने लिखा? अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल कादिर बदायूनी, फैजी, अबुल फजल। सवाल नंबर 17।
तो याद होगा अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया बच्चे? अबुल फजल के द्वारा। अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा लिखा गया, आईने अकबरी, है ना, आईने अकबरी, आईने अकबरी अबुल फजल ने लिखा, ठीक है। आगरा में इत्मादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया था? अकबर, जहांगीर, नूरजहां, शाहजहां। सवाल number 18। Who built the tomb of Itmad-ud-Daula in Agra? Agra में इत्मादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया था? तो अभी मैंने बताया नूरजहां ने बनवाया। किसने बनवाया? नूरजहां ने बनवाया, जो बिल्कुल पहला भारत में व्हाइट मार्बल से बना हुआ है, पहला भारत में व्हाइट मार्बल से बना हुआ, बिल्कुल याद रखना। राजपुताना के निम्नलिखित में से किस राज्य ने अकबर की संप्रभुता को स्वीकार नहीं किया? मतलब ताउम्र अकबर से लड़ता रहा। आमेर, मेवाड़, मारवाड़, बीकानेर। सवाल नंबर 19 कौन है? तो मारवाड़। कौन है? मारवाड़, है ना। अरे फिर कौन थे? महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप, ठीक है, याद रखना। कबूलियत और पट्टा, कबूलियत और पट्टा किसके शासनकाल के दौरान बंदोबस्त के साधन के रूप में पेश किए गए? जल्दी। तो कबूलियत और पट्टा किसके शासनकाल के दौरान पेश किए गए थे? शेरशाह ने पेश किया था सबसे पहले। किसने? शेरशाह ने पेश किया था कबूलियत और पट्टा। तो सर कबूलियत और पट्टा क्या है ये समझते हैं, जमीन से जुड़ी हुई, लैंड से जुड़ा हुआ, आइए समझते हैं। तो पठान सुल्तान शेरशाह सूरी ने उपज के संदर्भ में भूमि को मापा और वर्गीकृत किया, बांटा, कबूलियत और पट्टा शुरू किया। अकबर ने भी इसे लागू किया। तो सब भैया कबूलियत और पट्टा है क्या ये समझते हैं। देखो, राज्य किसान को जो भूमि देता था, जो लैंड देता था, उसका विवरण एक दस्तावेज में लिखा होता था, उसे पट्टा कहा जाता था। और किसान उसे प्राप्त कर कितना लगान देना है उसे कबूल करता था, उसे कबूलियत कहा जाता था। क्लियर है? हाँ, महाराणा प्रताप मेवाड़ के थे मेरे लाल, लेकिन मारवाड़ कभी भी अकबर के अधीन नहीं आया। मारवाड़ कभी भी अकबर के अधीन नहीं आया, याद रखना, ठीक है। महाराणा प्रताप मेवाड़ के थे बिल्कुल, राणा सांगा मेवाड़ के थे, लेकिन मारवाड़ कभी भी नहीं रहा। बिल्कुल बिल्कुल आपके बात से इत्तेफाक रखते हैं, लेकिन वहां पर मारवाड़ कभी भी कब्जे में नहीं आया, याद रखना। तो ये पट्टा और कबूलियत क्लियर है? जरा कमेंट बॉक्स में बता दो सर, बिल्कुल क्लियर है कि पट्टा क्या था, कबूलियत क्या था। पट्टा क्या था जिस पर लिखा होता था दस्तावेज के रूप में, और कबूलियत क्या था कि हम टैक्स के रूप में कबूल करेंगे सो, है ना।
मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? अभी मैं बता चुका हूं, सितार, पखवाज, वीणा, इनमें से कोई नहीं। तो वीणा, अभी मैंने बताया वीणा। पहला सवाल याद करिए। जहांगीर को कहां दफनाया गया? आगरा, दिल्ली, लाहौर, श्रीनगर। सवाल नंबर 22। जहांगीर को बच्चे कहां दफनाया गया था? लाहौर में। जहांगीर को लाहौर में। सबके मकबरा जरूर याद रखें, बाबर काबुल, हुमायूं दिल्ली, जहांगीर लाहौर, शाहजहां आगरा, बीच में छूट गया ना हुमायूं के बाद अकबर सिकंदरा, औरंगजेब दौलताबाद, बहादुर शाह जफर रंगून। ये पूरा मकबरा जरूर याद रखिएगा, है ना। वह प्रसिद्ध जैन आचार्य कौन थे जिनको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था? चंद्रप्रभा सूरी, पुष्पदंत, हरिविजय सूरी, यशोभद्र। सवाल नंबर 23। तो किससे सम्मानित किया बहुत अकबर ने? हरिविजय सूरी, जैन संत थे ये, जैन आचार्य थे, है ना। अब देखिए कौन जहांगीर के चित्रकार थे? अब्दुल समद, अबुल हसन, अकारिजा, पीर सैयद अली। सवाल नंबर 24, बताइए क्या होगा? सासाराम में शेरशाह का मकबरा, सासाराम मत बताओ। तो कौन जहांगीर के चित्रकार थे बच्चे? 2 और 3, अबुल हसन और अकारिजा, ये जहांगीर के चित्रकार थे, है ना, याद रखना। कौन? Option number 2 and 3, option number 2 and 3, ठीक है। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का बादशाह कौन था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। सवाल नंबर 25। तो लंदन में जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन की बात की गई तब भारत में अकबर का शासन था। क्यों? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 31 दिसंबर 1600 को होता है। अब आप लगाओगे जहांगीर, कई लोग लगाएंगे, बिल्कुल लगाइए, लगाना भी चाहिए। ये तब होगा जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आएगी। भारत आएगी कब? 1608 में। 1608 में। तो कम से कम आंख बिल्कुल खोल के रखें अपने नयन चक्षु, है ना, आंख बंद करके जहांगीर ना लगाएं, क्योंकि सवाल पढ़ लें। गठन की बात की गई, 31 दिसंबर 1600 को गठन हुआ था, क्योंकि अकबर की मृत्यु 1605 में हो जाती है। और इस समय अकबर के समकालीन कौन है? Elizabeth first, Elizabeth first है। <clears throat> ठीक है, तो गलती मत करें बिल्कुल। शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया? William Hawkins, Thomas Roe, Antonio Montserrat और पीटर मुंडी। सवाल नंबर 26, जल्दी।
है ना। तो शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया? पीटर मुंडी। जबकि विलियम हॉकिंस और थॉमस रो, ये कौन होगा भैया? ये जहांगीर के काल में। हे भगवान, हे प्रभु, कम से कम इनके टाइपिंग वाले हाथ को रोक दो, गलती मत टाइप कराओ। देख रहे हो विलियम और हॉपकिंस, ओह my God, नजर ना लगे इनकी। मिथिलेश हमारी क्लास, मिथिलेश कुमार शर्मा जी हमारी क्लास शाम को 5 बजे होती है, है ना। अकबर ने किस वर्ष दीन इलाही शुरू किया? 1575, 1578, 1581, 1582। ऑनलाइन मुंडी कट गई सबकी, पीटर मुंडी ना लगा के। अकबर ने किस वर्ष दीन इलाही शुरू की थी? तो याद होना चाहिए 1582 में। क्यों? क्योंकि अकबर एक नया धर्म शुरू, अकबर याद होगा प्रार्थना सभा बनाता है अपना, प्रार्थना सभा, इबादत खाना 1575 में, और 1578 में सभी धर्मों की एंट्री मिल जाती है। 1582 में ये इबादत खाना बंद करता है और तभी दीन इलाही शुरू करता है 1582 में। फिर 1583 में एक नया संवत चलाता है, इलाही संवत, इलाही संवत, और इलाहाबाद किला का निर्माण करता है। तो कहानी जरूर पढ़िए, कहानी समझेंगे कभी गलती नहीं होगा, ठीक है, तुक्का नहीं मारेंगे। बाबर ने सर्वप्रथम पातशाह की पदवी धारण कब की थी? फरगना में, दिल्ली में, काबुल में, समरकंद में। सवाल नंबर 28। बाबर ने सर्वप्रथम पातशाह की पदवी धारण की थी कब? काबुल में। कहां पे भाई? काबुल में, याद रखना, दिल्ली में नहीं, काबुल में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था? कलीम, काशी, मुनीर, कुदसी। सवाल नंबर 29। नेहा जी मेरी क्लास की टाइमिंग 5 बजे सुबह 8:05 पे Unacademy पे, बिल्कुल स्पेशल क्लास फ्री में, है ना, तो जरूर जुड़िएगा। शाहजहां के शासनकाल का राजकवि कलीम है। अगर आप Current affairs पढ़ना चाहते हैं तो अभी मैं लिंक शेयर कर दूंगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Unacademy पे 6:05 पे, तो आप जरूर ज्वाइन करिएगा, ठीक है। शाहजहां ने किसे शाह इकबाल और शाह बुलंद की उपाधि सौंपी? दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगजेब, मुराद। सवाल नंबर 30। ओहो फिर से गलत हो गया मानसी जी, नहीं पढ़ेंगे तो गलत होगा ही, थ्योरी पढ़ा करिए तब गलत नहीं होगा। शाहजहां ने किसे शाह इकबाल और शाह बुलंद की उपाधि धारण की थी? दारा शिकोह। बड़ा अच्छा बच्चा था इसका, पढ़ा लिखा बिल्कुल, वेल एडुकेटेड, वेल एडुकेटेड, पढ़ा लिखा था एकदम, है ना।
शाहजहां के शासनकाल के अंतिम वर्षों में हुए उत्तराधिकार के युद्धों का क्रम क्या था? बताइए, अभी मैंने पढ़ाया है, बड़ा आपस में चटिया रहे थे अभी, बताइए क्या होगा ना, बहुत चटिया रहे थे। बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़, खजुआ, देवराई, अभी मैंने कहा था पढ़ लेना, सवाल बनेगा। धर्मत, बहादुरपुर, सामूगढ़, खजुआ, देवराई, सामूगढ़, बहादुरपुर, धर्मत, खजुआ, देवराई, या खजुआ, बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़, देवराई। सवाल नंबर 31 क्या होगा? पहले बहादुरपुर जो बनारस के पास है, फिर धर्मत, फिर सामूगढ़, फिर खजुआ, फिर देवराई। ये चारों युद्ध 1658 में होते हैं और ये 1659 में, 1659 में। दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य उत्तराधिकार युद्धों में सबसे निर्णायक युद्ध कौन माना जाता है? धर्मत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, देवराई का युद्ध, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 32। अच्छा, ट्रेनिंग पे है, कोई दिक्कत नहीं बच्चे। तो दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य उत्तराधिकार के युद्धों में सबसे निर्णायक कौन माना जाता है? सामूगढ़, क्योंकि इसके बाद दारा शिकोह बिल्कुल अकेला पड़ जाता है, बिल्कुल अकेला, स्थिति खराब है दारा शिकोह का। औरंगजेब के विरुद्ध हुए उत्तर भारत के विद्रोहों का सही क्रम क्या है? औरंगजेब के विरुद्ध उत्तर भारत के विद्रोहों का सही क्रम क्या है? जाट बुंदेला सतनामी सिख, सतनामी जाट बुंदेला सिख, या बुंदेला जाट सतनामी सिख, सिख जाट बुंदेला सतनामी, क्या होगा? तो औरंगजेब के विरुद्ध की बात करें उत्तर भारत में विद्रोह का सही क्रम क्या होगा? पहले जाट विद्रोह होता है, मैं पढ़ा चुका हूं, बुंदेला विद्रोह, फिर सतनामी और फिर लास्ट में सिख विद्रोह। तभी तो सिख के नौवें गुरु को फांसी पर लटकाया जाता है, है ना। तो ये था आज का session. I hope so guys बहुत मजा आएगा, कुछ नया सीखा होगा आपने। अभी मेरी क्लास है 6:05 पे अनअकैडमी पे, Current affairs में। अभी मैं लिंक शेयर कर दूंगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लग जाएगा, तो जुड़ना जरूर। अगर आप चाहते हो बिल्कुल ऐसा ही मजेदार तरीके से थ्योरी पढ़ना और डिटेल में, तो आप हमारे साथ अनअकैडमी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर मैं अभी ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं रेलवे कैटेगरी में और एसएससी कैटेगरी में वर्ल्ड ज्योग्राफी, जो स्टेट पीएससी के लिए बिल्कुल बेनिफिट होगा, तो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है मैं दोनों ज्वाइन करना चाहता हूँ तो ये कॉम्बो ऑफर आप जरूर उठाइए। एक साल का सब्सक्रिप्शन का फायदा लीजिए, 6660 में कोड यूज करिए, रेफर कोड बाबा10 भाई, है ना, जिसमें से टॉप एजुकेटर मिल जाएंगे आपको एसएससी कैटेगरी में। और <clears throat> सबसे बड़ी चीज के 2 साल के सब्सक्रिप्शन लेने पे 6 महीने फ्री, तो एसएससी जरूर ज्वाइन करें। जो मेरे दोनों सेगमेंट में मेरे कोर्सेज चल रहे हैं, एसएससी में भी और रेलवे में भी, है ना भाई, जिसमें एसएससी में अल्टीमेट टेस्ट ऑफर मिल जाएगा आपको। और कल परसों संडे है, कॉम्बैट जरूर लगाइएगा, कोड डाल के बाबा 10, है ना।
Unacademy सब्सक्रिप्शन के लिए आप हमारा रेफरल कोड बाबा 10 लगाकर ज्वाइन कर सकते हैं बच्चे। और ये हमारे क्लास के शेड्यूल अभी 6:05 पे Current affairs हैं, तो मैं लिंक शेयर कर दूंगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अगर सेशन अच्छा लगा होगा, मजा आया होगा तो बिल्कुल लाइक करके जाना। मिलते हैं फिर से कल, यानी।